हेलो स्टुडन्स लास्ट वीडियो नी अंदर आपणे जो यू हतु मैगनेटिक फिल अने मैगनेटिक लाइन अफ फोर्स मीन्स चुम्बक्य क्सेत्र अने चुम्बक्य वर्ड रेखाओ मराबाचे एक डम इजी टॉपिक हातो तो थोड़ू revision यक्राइगी दो शू को एक चुम्बक्य लई ले आतो मराबाचिं हुआ हम एक चुम्बक्य अपणे मुक्य है तो एनी आसपास थोड़ू जो एरिया हुए лемराबाचे एमा आपने का एक चुम्बग बिजू चुम्बग मुख्य अथवा ता कोई बिजू चुम्बग के वस्तु अपने मुख्य है तो एनसों कर से खेच लेसे तो ए जेटला एरिया में अर्सर वत्ता याजे लोही चुम्बग ने मेराबर तेनसों केवाई मैगनेटिक फिल्ड हाँ एनी बहर आपने दूर मुख्य सुता हो ए एनने आकरसित नहीं कर से तो जेटला एरिया मां एक कोई पुर्ण बिजा चुम्बग अथवा ता चुम्बग के वस्तु नाकरसित कर देशे तो ए एरिया नसों केवाई छे चु इतना डेश्ट डेश्ट करने आजे छे नहीं आजे बतावी छे गूल सर्कल देखा एक कालपणी करेखा ओओ अछे बराब एनसों केवाई छे चुम्बग के वर्ट रेखाओं केटिंग सो इंग्लिस में मैं बोलता हूं कि a magnetic field किसको बुला जाता है magnetic field means the take the one magnet okay and the region around the magnet in which another magnet or any magnetic material experiences the force means हम यहाँ पर एक magnet लेते हैं उसके आसपास का एरिया की वहाँ पर intensity होगी वहाँ ज्यादा तो वह एरिया में हम दूसरा कोई magnet या magnetic material रखेंगे तो वह क्या होगा अट्रेक करेगा यह जो है वो तो फोर्स लगेगा getting यह रिपल्स भी करेगा तब भी फोर्स लगेगा opposite direction में सो जो एरिया में कि वह मतलब दूसरी कोई चीज को अट्रेक कर लेगा वह एरिया को बोलता है magnetic field उसके outside दूर होका तो वह अट्रेक करेगा नहीं और magnetic field को हम देख नहीं सकते एक्चूली तो उसको रिप्रेजन करना है तो हम कैसे कर सकते हैं magnetic field can be represented by imaginary line and that imaginary line call the magnetic line of a force यह है उसकी direction क्या होगी उसकी direction यह magnet के बहार north to south होगी और magnet के अंदर south to north बस आपको यह इतना याद रखना है चलो अब हम आज लाया topic लेते हैं मैंने बोला था यह magnetic field and magnetic line of a force exam point of view IMP है अब बात करते हैं नया topic magnetic field of a conductor carrying करा अब यह जो है न सिफ आपको समझने के लिए है इनके base पे हम दो rule पढ़ेंगे आगे यही वीडियो में वो most IMP है तो मैं आपको बोलता हूँ बस इतना पढ़ना है आपको सो यह आपको समझना है अब मैं उसका overview देता हूँ एक current carrying conductor यह वह magnetic field तो हमें पता चला अब current carrying conductor क्या है कि एक conductor होगा कोई भी एक लेलो ऐसा कंड़क्टर यानि किसको बोलते हम जो भी current को carry करेगा बराब अच्छे एलेके गुज्रादी में आपड़ा सू कहें अच्छे ना सू वहाग कि कि जे current ने वहन करे अच्छे ते वह पाद है बराबन ना सू वहाग तो जस्ट फर एक्जम्पल हम यह एक कोपर का वायर यूज करते है घर पर को करन को carry करता है तो एक conductor हो गया वह वायर सिंपल हम बोलते हैं वायर तो ओके कंड़क्टर हो गया वह current को carry करेगा तो यह बात हो गई अब magnetic field of a conductor carrying current अब यह समझाने से पहले हम आपको एक example देता हूं कि हमारे यहां पर जो कि तो उसमें क्या होता है हाई current होता है होता है तो आप उसको टच करो तब भी आपको current लगता है ऐसा है नहीं और उसके आप नजदिक जाओ ना तब भी आपको खीच लेगा इसका मतलब क्या हुआ है एक वो मैंगनेट ही बन गया क्योंकि जब यह यह लाइन आपकी जा रही है electricity की ओके तो उसमें से जब current पास होगा current को हमने डिनोटेट करना है तो क्या करेंगे capital I से सो यह conductor में से जब current पास होगा तो यह जो आपका conductor है उसके आसपास क्या होगा magnetic field generate हो जाएगी ओके सो magnetic field generate होगी इसका मतलब कि आप नस्दिक भी जाओगे यह area के अंदर तो आपको वो खीच लेगा सो ऐसे है नहीं कि आप वो wire को पकड़ लो तब ही आप चिपक जाओगे current लगेगा आप उसके नस्दिक जाओगे और उसका voltage ज्यादा होगा current ज्यादा होगा तब उसके नस्दिक जाओगे तब भी आपको वो खीच लेगा क्यों कीचता है क्योंकि जब उसमें से current पास होता है तब उसके आसपास magnetic field generate होती है बस उसका कहना का मतलब यह पूरा topic है यही है बराबर शेर ओके when the current passing through the conductor at that time magnetic field is generated around the conductor बराबर ज्यारे conductor मतलब में तमने कीदू थे कोई पड़ेक तार लेलो तेमा थी ज्यारे current पसा थासे त्यारे एक तार नी आसपास सून जनरेट थासे magnetic field ज्या मतलब चुम्बक बनी जासे रितना है बराबर चे जहरे करन पास थासे त्यारे कई नी त्यारे एम नम्रे से त्यारे magnetic field जनरेट थासे नाई बराबर चे तो आएक कॉंसेप्ट छे खूब जीजी चे आँ तमारा खाली समझ वानू छे एक्जाम माटा इमपी न थी सो देख कि यह यह बी जो है वह क्या है कंड़क्टर है और यह एक प्लेन है पेपर प्लेन है रखा है आपको सिब बताने के लिए कि डाइरेक्शन कौन सी होगी मैंगनेटिक फिल्ड की वह यह रजिस्टर है उसके बारे में हम पढ़ेंगे वह करन्ट लिमिट करने के लिए यूज इसी बैटरी है अब जब हम बैटरी कनेक्ट करेंगे यह कंड़क्टर के साथ अब यह कंड़क्टर है उसमें से करन्ट पास होगा नहीं होगा ऐसा ही सुटीन पास हो जाएगा जब उसको हम यह बैटरी से कनेक्ट करेंगे तो उसमें से करन्ट पास होगा उसके डाइरेक् होगा यह conductor में से तो magnetic field जन्रेट होगी मैं आपको बोला तो यह magnetic field बताए गई है कि अब के से दिखती नहीं है लेकिन यह imaginary line के थूँ बताए गई सो magnetic field जन्रेट होगी अब वह magnetic field की direction क्या होगी मान लो कि हमारा करण अभी यह की direction में जा रहा है तो magnetic field की direction क्या होगी अब करण हम opposite direction में कर ले बैटरी को उठा कर दो तो करण इस direction में आएगा तो magnetic field कौन से direction में जन्रेट होगी वह find करना है तो वह हम कहां से find करेंगे हमारे पास दो rule है वह दो rule यूज करके के हम find out करेंगे कि करन की direction ये होती है तो magnetic field जो जन्रेट होती है उसकी direction क्या होती है anti clockwise या clockwise बराबा कि खबर पड़ी छे कि ज्यारे करन धारों के आधी सामा करता हो अपसा थाय ची कंड़कटर मा थे त्यारे जे चुंबब क्या सेत्र जे उत्पण थाय छे चुंबख अक्या क्या लाइनन ओ छे नधे जे दीशा कही रिसे इनी गल्यय कातानी दीशाम से अरि इतना फरता गल्यय instructors ूअivat विरुद दिशामा फर्स से ए अपने सोधवू होई तो आपने बे रूल जोवाना छे राइट हें रूल एंड कॉर्क स्कुरू रूल तो एना द्वार आपने खबर पड़ से क्रंट आ दिशामा जाई छे तो मेगनेटिक फिल्ड छे चुम्ब क्षेत्र हो छे तेनी दिशामा आ आशें ख्याला विग्यों ओके सो वेनेवर करंट इस सिंपली फ्लोईंग थ्रू दिक कंड़क्टर इन दिस डाइरेक्शन अड़ेट तैम Is when magnetic field is generated around the conductor If we want to find out the direction of the magnetic field generated around the conductor ess and we have to use two rules right hand rule and corkscrew rule by using this two rules we can easily find out the direction of magnetic field if we know the direction of current if the current is passing in this direction then the direction of magnetic field will be changed getting so यही मैंने बताया कि यह इतना important है नहीं यहां पर आपको क्या समझना है कि एक तयार है conductor है उसमें से जब current pass हो गया तब magnetic field generate होगी current pass नहीं होगा तो magnetic field generate होगी नहीं जब magnetic field generate होगी तो वह कौन सी दिशा में होगी कौन सी direction में होगी उसकी direction क्या होगी वह find करना है तो most IMP topic अभी यह right hand rule and यह court scroll rule देखो यहां पर IMP लिखा भी है so मैंने बताया वैसे कि यह आपको सिफ यह topic जो है वह सिफ समझने के लिए है right उसको नहीं करना है main जो है वह हमें करना है यह दो marks में भी आता है right hand rule and court scroll rule ओके तो उसमें हमें figure डो करनी है और लिखना है अभी देखो इतना ही पढ़ना है right hand rule में बस इतना और यह figure और court scroll rule में इतना और यह figure यह बीच वाला जो है ना नॉटेशन रहा है तो पीपर पर जो हम बताते है तो उसका इंग out का जो नॉटेशन है वह दिखा गया है लेकिन यह करने के जरूरत है नहीं आपको getting हम आपको बताओंगा लेकिन चले का इतना और है नहीं हां साइद आ सकता है लेकिन इतना आएंपी है नहीं यह दो रूल आएंपी है तो हम देखते हैं यहां पर लिखा है देखाओ विद आ हैल आप दीश रूल दा डायरेक्शन अप दा मैंनेटिक फिल प्रोड्यूस बाया करन केरिंग कंडेक्टर केंड बी फांड आउट गेटी जे में तमने केयी होतु है छे के आ रूल ना हलती मदद थी जे मैंनेटिक फिल प्रोड्यूस थाई छे आप जे वहक करन वहन करे छे ते बराबर त्यारे जे मैंगनेटिक फिल ले लग चुंबो क्यों सेत्रों जे उत्पन थाई छे एनी दीसा जावामा मदद करे छारू सो रूल सूँ छे मेन आजे डाक कल ले छे ना ब्लैक इमेन छे करिए जो देखो यहां पे फिगर में आपको पता चलता है कि क्या करना है हमें एक कंड़क्टर लेना है करन करी उसको राइट हैंंड में युल करना है इसी साथ से कि तरह से मनावाल पकड़ना है उनको यहाब लिख्खा भी है देखो hold the conductor in the right hand बराबर छे एटले कि एक जे conductor छे जो वाहक छे तार तेने आपड़े एक जम्णा हत मा पकड़वानों छे अब के वरीद पकड़वानों ते जो जो and such that the thumb points the direction of current flow के आजे आपने अंगुठा ने दिसा छे एसु बताव से जे करन कई दिसा मा फ्लो थाई छे ते बताव से बराबर then the band finger shows the direction of magnetic field त्यारे सु थसे जो अंगुठो जो करन ने दिसा बतावे तो आजे आउंगली हो जे दिसा मा वडी छे ने एसु बताव से तमारे magnetic field लेके चुम्बक क्या जे क्सेत्र अचे तेने दिसा मला बकड़ी दिसा मा फरसे एंटी क्लोकवाइस धेट मेंस गल्यान ना काटानी विरुद दिसा मा आ रितना जो आपने आंगली हो जे रितना वडी छे ने बस ते दिसा बताव से ख्यालाईगे तमने बुखुब जीजी छे एटले एटलू याद राखवानों के जे या कंड़क्टर छे एमाथी जारे करन पास थाई त्यारे चुम्बक क्या क्सेत्र उत्पन थाई अने इने दिसा जाने मी होई तो राइट हेंड रूल अने खौञ करोड राइट हेंड रूल सूं केई छे की जे चुम्बक क्या क्सेत्र ने जिसा हो छे ये सुन बताव से तो हमारी करन नी वीशा है तो जे वडेली अंगडी हो छे ये सुन बताव से में चुमबक्यक्षित्र नी वीशा है गेटी तो इस तो वेरी सिंपल कॉंसेट ओके if the current is passing through this conductor at that time magnetic field is generated and to find the direction of that magnetic field here we use the two rule right hand rule and core screw rule so in right hand rule just hold the conductor right in right hand in such of a that this thumb direction is just shows the direction of current then this bend finger direction simply just shows the direction of magnetic field getting एकनम easy है आपको end में फिर से revision भी करवा होंगा अभी चलो अब बात करते है नय रूल के बारे में cork screw rule so ये भी IMB है so यहां पर भी लिखा है देखो the direction of the magnetic field produced by current carrying conductor can also be found by using the cork screw rule मतलब जे current carrying conductor छे मतलब के जे करन नूँ वहन कत्तू जे वाहक छे शू वाहक के वाहक वाहने तो तो तेनी फर्ते जे चुंब के क्सित्रों उत्पन थाई छे एनने दीसा जानावा माते आप आना थी पार आपड़े एनने दीसा जाने सक्क्ये चे और सक्कुरू रूलनी मदत थी सिफॉ अपने राइट है रूलनी मदत थी पांड ने अनी मदत थी पर एज वस्तू बराबचलब उचय तो फीगट करवानी तुमारे जारूरी ना थी कि भाई तम्हारा आज रितना फिगर दो करवानी जी रिते बतावी छेज़े इतना concept तम्हारो फुल्फिल थो जुए आज सेम आरित तक बतावानी हो कर जरूरी नथी कोई screw जी बताई देऊ तो पहुंच चाल से मैं तमने पच्छी बताव चूँ सो पहले हम रूल देखते ह मतलब इसका मतलब क्या है कि जो screw की जो direction है यह अभी screw है देखो यह एक wooden का block है कोई भी एक block लेलो कि उसको अंदर हमें screw लगाना है तो progress of the screw is the direction of current का मतलब क्या है कि screw जिस direction में जाएगा हम उनको fit करेंगे मानलो तो यह direction में जाएगा तो वो direction किसकी है current की direction है मानलो तो यहां पर बताया है simple तरीके से conductor है उसमें से current यह direction में जा रहा है तो magnetic field यह anticlockwise होगी खुबा जीज़ी छे तो केवान मतलब सुँछे तमें आने बीजी रीते थोड़ी अलग रीते आने डायरेक्स लग्यूए डेफिन रूलने तो पर तमें लखी सोको छे वह ज़रूरी नहीं थी के same to same book मा लख्यू छे ते वुज आपड़े लखवानों 2 गुजराती मा बोलुछू आएक सून धे तमार स्कुरू छे अने कोयद पने क्लाख़णान टूकहड़ो जैली टुकुल अरी कणे अंदर आपड़े . श्कुरू नय मार बामलों हो छे तो श्कुरू ने अंदर आपड़े फिट करी सूं तो श्कुरू करी दिशामां जास तो इस दीशा को निखे करनने दीशा चे तो स्कुरूने आपने जह दीशा में फेरा उसूं आधिसा में यह दिशा को नी थी जैसे मैगनेटीक फिल्ड नी थे जैसे बस आज वस्तों छे सिंपल एकदम छे बराबर छे तम ने थोड़ों रिविजन कराई देऊं छूँ फिकर द्वारा देखो ओके तो यह कंडुक्टर है यह कंडुक्टर है अब उसमेंसे करन पास हो रहा है वो कौन सी डाइरेक्शन में हो रहा है देखो यह जो थम है वो करन की दीशा बता रहा है direction तो यह जो finger है मुलब आग्लियों जो वडिच है इनी जो दीशा है मुलब आग्लियों कही दीशा उस आईर्या दीशा इक डिशा क्वोने थे जैसे आहां कंड़क्टर ने असपास जा मैंगनेटिक फिल्ट यंुद्रेट हाई है में एक वे लालकी कला ने राइंग देखाई छे इत मैंग मैंगेटिक फिल्ट है तो हमारी पर और अब, तार मांथि वह अक मातिक करण पसा था से तिहारे पर माने लो कि करण नी डिसा आथ ही जासे उंधी तो मैगनेटिक फिल्प पन उधी थी जासे आ दिसा मा फर्वा लाकी जासे बया बाचे ख्याला विग्यों सो आ वाद थे राइट हेंड रूल नी आ फिंगर पती तमने खबर पर से कि आपने कोई बीने एविरी इतना पकड़ना जमणा थमां कि जो अंगूठ हो छे एकोनी दिस पता हो से चुम्बक क्यो खրत्रा नूं को शो सिंप्ली ओल द थे युए नी मैं डि ऐ निसा बताव से चुम्बक क्यो खषित्रन में ओके तो just simply hold Thumey Dev Praatine के जहर आपने स्कुरू ने, आपने जो स्कुरू कही दिशामा जतो छे माने लोग आ दिशामा तो आज ये छे एसू छे डाइरेक्शन अब करन ये आपने खबर छे मानिलो तो magnetic field जन्रेट थसे ए आर इतना जन्रेट थसे के पछी आर इतना थसे गल्यार ने काटा ने दिशामा के ना विरूस दिशामा means anti-clockwise या clockwise that's we know now हमें पता नहीं है we don't know about the direction तो कैसे पता चलेगा कि स्कुरू को ये direction में ले जाने के लिए उसको कौन सी direction में गुमाएंगे तो ये direction में तो ये जो स्कुरू जो गुमेगा वो direction magnetic field की हो जाएगी और स्कुरू जो direction में जाएगा वो किसकी हो जाएगी करन की हो जाएगी रैट तो अभी ये direction में जा रहा है हमारा स्कुरू तो उसको गुमाएंगे ये एंटी-clock wise स्वारी clockwise direction गल्डियां नी दिसा नी दिसा में फेर आपसे तो ये जो मैंने बताया सिफ आपको समझने के लिए और ये भी आपको समझना है तो आप समझ सकते हो ये बीच वाला जो है ना मैंने बोला कि अभी आपको नहीं करना है ये ये जो मैंने बताया शिफ इतना भी नहीं है ये दो ये इंपोरन है सो यहां पर क्या है यह दोनों magnetic field है देखो यह मैं समझा देता हूं यहां पर लिखा भी है देखो when the conductor is placed perpendicular to the plane of the paper so conductor एक paper ले लो आप ऐसे इस तरह से ये बैबल उसके perpendicular एक क्या हैगा conductor ऐसे हम ले लेते हैं तब यह जो है notation circle और बीच वाला cross ये क्या बताएगा paper पे हम बताएंगे ना तब क्या बताएगा कि current is flowing in the plane okay कि plane के अंदर current flow हो रहा है and यह जो है dot आएगा उसका मतलब क्या होएगा current is coming out current बाहर जा रहा है okay so यह notation है सिप बताने के लिए यह जो है वो current अंदर आ रहा है यह जो है वो current बाहर जा रहा है okay so बस यह ही है notation के बारे में यहां पर तो main important जो है आपका वो क्या है यह है दो रूल बस यहां पर यह ही है इन सच आगे क्या लिखा है वो यहां पर दोनों बताया है दोनों केसिस बताया है राइट so यहां पर जो a figure है उसमें क्या है the current flows into the plane यहां पर यह cross बताया है ना उसका मतलब क्या हुआ यह conductor के बारे में बताया है यह बीच वाला जो छोटा दीख रहा है circle यह conductor है current अंदर आ रहा है cross current बाहर जा रहा है तो dot तो यहां पर figure a में क्या है अभी यह cross है तो current अंदर आ रहा है into the plane of the paper and the direction of the field is clockwise बाद बदना आ रहा है तो direction जो हम बैंग्डेडिक field जनरेट होगी चुम्बक्रक्षेत्रोजी उत्पन्ता से जहने कई दिसा से गल्यान ना काड़ा ने जिसा है clockwise direction जब करन बाहर जा रहा है यह फिगर में बताया देखो यह circle है और यह dot है so if the current comes out of the paper plane the direction of the field is anticlockwise so direction of field क्या हो जाएगी anticlockwise गल्यान ना विरुद्धी समाई ज्यारक करन बाहर आव तो इत्यार है okay so यह जो है concept आपको समझना है सिख यह आपको एक्जम के लिए अच्छी तरह से करना है course crew rule and right hand rule next video में हम आगे के next topic देखेंगे